नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे संसकार चैनल में, दोस्तों अगर अपने जिन्दगी में कुछ नया सीखना चाहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, नीम करोली बाबा से जानिए किन चीजों का दिखना होता है, व्यक्ति के लिए शुब संकेत, दोस्तों, नीम करोली बाबा का नाम 21 सदी के महान संतों में लिया जाता है, उनके द्वारा दिया गया ज्यान आज भी कई लोगों का मार्ग दर्शन कर रही है, नीम करोली बाबा के उपासक उन्हें हनुमान जी का अवतार मान कर पूझते हैं, दोस्तों हिंदू धर्म में संत, महात्मा, रिशी, मुनी एवं गुरु का गहरा महत्व है, जो व्यक्ति इन सभी के द्वारा बताये गए आध्यात्मिक मार्ग पर चलता है, उसे जीवन में कई प्रकार की सफलताएं प्राप्थ होती हैं, इन ही में से एक विश्व प्रख्यात संत थे नीम करोली बाबा, जिनके भक्त न केवल देश में बलकी विदेशों में भी मौझूद है, नीम करोली बाबा की भक्तों में मार्ग जकरबर्ग और स्टीव जॉब्स का भी नाम शामिल है, उन्होंने अपने जीवन काल में कई लोगों का मार्ग दर्शन किया था, और कई ऐसी बाते बताई थी, जिनसे व्यक्ती को सफलता प्राप्थ हो सकती है, आईए जानते हैं कि नीम करोली बाबा ने किन तीन चीजों को बताया था सफलता का चिन्ह, पहला, साधु संत का नजर आना, दोस्तों नीम करोली बाबा के अनुसार, जिस व्यक्ती को साधु संत नियमित रूप से नजर आते हैं, उन्हें जीवन में कई प्रकार की सफलताएं प्राप्थ होती है, यह संकेत है कि उनका अच्छा समय शुरू होने वाला है, साधु संतों का नजर आना इस बात का चिन्ह है, कि देवी देवताओं की क्रिपा द्रिष्टी व्यक्ती पर बनी हुई है, दूसरा, धावुक होना है अच्छे समय का चिन्ह, दोस्तों नीन करोली बाबा बताते हैं, कि जो व्यक्ती हर समय सच्चे मन से भगवान का भजन और कीर्तन करता है, साथ ही भक्ती के समय उसके आँखों से आसु गिरने लगते हैं, तो यह चिन्ह है कि व्यक्ती को कई प्रकार की परेशानियों से छुटकारा मिलने वाला है, माना जाता है कि भक्ती के समय आसुओं का गिरना शुब संकेत होता है, तीसरा, पशुपक्षियों का घर पर नियमित आना, दोस्तों, नीन करोली बाबा बताते हैं कि जिस व्यक्ती के घर पर नियमित रूप से पशुपक्षी आते हैं, उन्हें यह समच जाना चाहिए कि उनके लिए अच्छा समय आने वाला है, साथ ही देवी देवताओं की कृपा उन पर बरसने वाली है, पशुपक्षियों का आना सामान्य नहीं माना जाता है, यह केथ होते हैं और इससे घर परिवार में खुशियां आती हैं.